Good morning student, hello बच्चों, कैसे हो आप सब लोग। आज मैं आपको बताऊंगा use of sign. Use of sign. बहुत से बच्चे जो है साइन को समझने में और उनके उनके यूज़ करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करते हैं, तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं आपको ये ढंग से समझा सकूं। ओके, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे साइन के बारे में। तो साइन होते हैं दो, एक होता है पॉजिटिव साइन, ओके, और एक होता है negative sign. Okay, positive sign और नेगेटिव साइन। तो सबसे पहले मैं बताऊंगा आपको पॉजिटिव साइन के बारे में। ओके, तो ज़रा ध्यान से देखना और समझने की कोशिश करना पॉजिटिव साइन के बारे में। ओके, तो देखिए, सपोज़ करो ये टू है और ब्रैकेट के अंदर x plus y minus z है ब्रैकेट के अंदर, ठीक है। अब इस ब्रैकेट का मतलब क्या हुआ? इस ब्रैकेट का मतलब ये हुआ टू जो है मल्टीप्लाई में है, टू जो है मल्टीप्लाई में, पर मल्टीप्लाई साइन दिखाते नहीं हैं, ओके, लेकिन उसको मानते हैं कि टू जो है इस ब्रैकेट के साथ मल्टीप्लाई में। अब जब टू मल्टीप्लाई में है तो टू यानी कि इससे मल्टीप्लाई भी करेगा, टू इससे भी करेगा और टू ने इससे भी करना है, क्योंकि ये ब्रैकेट के अंदर है। टू सिर्फ एक्स से मल्टीप्लाई नहीं कर रहा है, टू जो है ब्रैकेट के अंदर आने वाले जितने भी नंबर्स होंगे या अल्फ़ाबेट होंगे सबसे मल्टीप्लाई करेगा। ओके, तो जैसे इसलिए जैसे यहाँ पर हम टू कर देते हैं, चलो, है ना, तो टू जो है बाहर है और टू इन सबसे मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है। तो टू करेगा पहले इससे, कितना होगा, टू टू जा फोर और एक्स ऐसे आ जाएगा, ठीक है, फिर प्लस, फिर टू करेगा इससे, यहाँ होगा टू वाई, फिर टू ने करना है जेड से, क्या होगा टू जेड, लेकिन ये माइनस का है तो माइनस का रहेगा। ओके, तो ये हो गया आपका। तो यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि टू ने अंदर आने जित-, अंदर जितने भी नंबर्स और अल्फ़ाबेट्स हैं सबसे मल्टीप्लाई किया, लेकिन साइन में कोई चेंज नहीं आया। साइन में यहाँ टू, यहाँ पर टू एक्स जो है ब्रैकेट के अंदर प्लस का है तो अभी भी प्लस का ही है, वाई भी प्लस का है तो अभी भी प्लस का ही है, और जेड माइनस का है तो यहाँ पर भी टू से मल्टीप्लाई होने के बाद जेड माइनस का ही है। ओके, अब मैं आपको बताऊंगा यूज़ माइनस साइन का। नंबर टू आपका नेगेटिव साइन। ओके, तो यहाँ ज़रा ध्यान दीजिएगा आप लोग, सेम लेके चलेंगे इसको हम माइनस टू लेके। ओके, अंदर same two x plus y minus का जेड। ओके, तो हमने ये साथ लेके चला है आपके लिए। अब क्या होगा, इसको हम दो प्रकार से सॉल्व कर सकते हैं, हम उसको दो मेथड से सॉल्व कर सकते हैं। तो पहला मेथड मैं बताऊंगा आपको, माइनस साइन बाहर रखो, ओके, और टू को अंदर मल्टीप्लाई करा दो। माइनस साइन बाहर है और टू को अंदर मल्टीप्लाई करा दो। तो जब टू करेगा इस टू एक्स से मल्टीप्लाई कितना आएगा, फोर एक्स। ओके, फिर देखो प्लस है बीच में, फिर टू करेगा वाई से मल्टीप्लाई कितना आएगा, टू वाई, फिर यहाँ पर माइनस आ गया, फिर टू करेगा जेड से मल्टीप्लाई तो कितना आएगा टू जेड। ओके, तो यहाँ पर जो है माइनस वाला भी ऐसे सिंपल होगा, जैसे प्लस वाला किया माइनस वाला भी वैसे ही होगा, लेकिन फ़र्क कहाँ पर है, अब फ़र्क आएगा जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे। अभी तो ब्रैकेट क्लोज है ना, जब हम ब्रैकेट ओपन करेंगे, ठीक है, ज़रा एक बार इसको फिर देखना, अंदर ब्रैकेट के अंदर फोर एक्स प्लस का है, क्योंकि फोर एक्स के सामने आगे कोई साइन नहीं है तो प्लस का मानते हैं, टू वाई भी प्लस का है और टू जेड भी माइनस का है। ओके, तो जब हम ब्रैकेट खोलेंगे तो यहाँ पर जो माइनस साइन है, माइनस साइन के कारण क्या होगा, ब्रैकेट खोलने पर इन सब के साइन चेंज हो जाते हैं। ध्यान सुनना, माइनस साइन अगर होगा तो इन सब के साइन चेंज हो जाते हैं, ठीक है। तो माइनस साइन यहाँ पर होगा तो ये हो जाएगा आपका माइनस फोर एक्स माइनस, क्योंकि ये भी प्लस का है ना, जो प्लस का है वो माइनस का हो जाएगा। अगर माइनस साइन बाहर है, ब्रैकेट के बाहर है तो ये प्लस का है, ये भी माइनस का हो जाएगा, और ये है माइनस का तो ये हो जाएगा प्लस का। ओके, अगर ब्रैकेट के बाहर माइनस साइन है तो ब्रैकेट खुलने पर साइन अंदर वालों के साइन चेंज हो जाते हैं। ओके, तो इतना हो गया। तो एक मेथड तो ये हो गया, एक दूसरा मेथड भी है। वो सेकंड मेथड क्या है, यहाँ, यहाँ उसको यहाँ बताता हूँ, यहाँ पर करेंगे उसको हम। माइनस टू है, two x plus y minus का जेड। ओके, तो सेकेंड मेथड क्या है, यहाँ फर्स्ट मेथड में तो हमने जो है पहले टू को मल्टीप्लाई किया, फिर ब्रैकेट खोला और साइन चेंज हुए, लेकिन सेकंड मेथड में आप सीधा ही माइनस टू को अंदर मल्टीप्लाई करा सकते हो। ओके, तो ठीक है, देखते हैं, लेकिन ध्यान रहे साइन चेंज कर देना। ओके, क्योंकि माइनस है, इसमें माइनस है, तो माइनस टू करेगा टू एक्स से मल्टीप्लाई कितना आएगा, माइनस फोर एक्स, क्योंकि ये माइनस का है। फिर माइनस टू करेगा वाई से मल्टीप्लाई कितना आएगा, देखो प्लस, ये प्लस का है ना, जब प्लस, जब प्लस और माइनस मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर माइनस में आता है, ठीक है। तो माइनस टू करेगा वाई से मल्टीप्लाई कितना आएगा, माइनस टू वाई। ओके, अब माइनस टू ने करना है इससे मल्टीप्लाई, तो दोनों ये भी माइनस का है ये भी माइनस का है, तो प्लस का आएगा, ठीक है। जिसको साइन के बारे में समझना है वो इंट्रो देखना इस वीडियो का। ओके, जो मैंने पहले बनाया था। माइनस टू करेगा माइनस जेड से मल्टीप्लाई, जब दोनों माइनस के मल्टीप्लाई करते हैं तो आंसर प्लस में आता है और आंसर आएगा आपका टू जेड। ओके, तो ये हमने डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दिया और यहाँ पर हमने पहले टू को मल्टीप्लाई कराया और फिर ब्रैकेट को खोल करके साइन चेंज कराया। ओके, तो इस प्रकार से हम देखते हैं साइन का यूज़। तो अगले वीडियो में मैं आपको जो है इससे आगे वाले सवाल समझाऊंगा। ओके।